allindeliciouskitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लेकर आए हैं मुंबई स्टाइल batata Vada. बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और इसको मुंबई की लाइफलाइन बोला जाता है batata Vada को। इसको पाव के साथ भी खाया जाता है और हम इसको नाश्ते में, स्नैक्स टाइम में जैसा आपका मन करे वैसे हम ले सकते हैं। तो आज हम batata Vada बनाएंगे बिल्कुल मुंबई स्टाइल में। वहाँ का street food है batata Vada. तो सबसे पहले हम उसके लिए कुछ मसाले तैयार कर लेते हैं। इसमें मैंने तीन हरी मिर्च ली है, दो इंच में ले रही हूँ यहाँ पर अदरक का टुकड़ा और चार से पाँच हमें ले लेना है यहाँ पर लहसुन की कलियाँ। ये मेन मसाला होता है batata Vada बनाने के लिए, इसको हमें दरदरा पीस लेना है। तो यहाँ पर हमने बहुत ही दरदरा इसको पीस लिया है, पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है, सूखा सूखा है, ये देख सकते हैं आप। बस ये जो पेस्ट आलू के अंदर जाएगा, टेस्ट इसी से आएगा। तो यहाँ एक हम पैन को गर्म कर लेते हैं, इसमें हम चार पाँच चम्मच ऑयल डाल लेंगे और यहाँ हम डालेंगे इसमें एक चम्मच सरसों के दाने, इसको चटकने देते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ लेंगे वन फोर्थ चम्मच हम ले रहे हैं हींग। कुछ हमने करी पत्ता ले लिए हैं, करी पत्ता आप ज़रूर लें, batata Vada के अंदर बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं। तो सात आठ करी पत्ता आप ले सकते हैं। और हमने जो पेस्ट तैयार किया अब हम इसको इसमें डाल देते हैं। फ्लेम को थोड़ा लो रखना है ताकि ये मसाले हैं ना जल्दी से जले नहीं और अच्छी सी इसमें अरोमा आने लग जाए, तब तक हमें इनको भूनना है। बहुत ज़्यादा भी नहीं भूनना है, एक दो मिनट हमको लो फ्लेम पर भून लेना है हमें। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा हम डाल रहे हैं लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। हमने हरी मिर्च तीखी वाली ली थी तो ज़्यादा आप नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं लाल मिर्च पाउडर डालना, उसी से अच्छा तीखा हो जाता है। और ये तीखा चटपटा बनता है तो इसमें थोड़ा मिर्च मसाले ज़्यादा आते हैं। और यहाँ पर अब मैंने ले लिए हैं चार बॉयल किए हुए आलू, उनको मैंने मैश कर लिया था और ये मीडियम साइज़ के आलू हैं। आप जितनी क्वांटिटी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आलू लें और मसाले ले लें। तो यहाँ पर चार मैंने बॉईल किए हुए आलू ले लिए, इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये हम एक पिट्ठी तैयार कर रहे हैं आलू की, batata Vada के अंदर जो यूज़ की जाती है। अब हम यहाँ पर फ्रेश धनिया डाल देंगे, हरा धनिया काट के, और थोड़ा सा हम यहाँ डालेंगे नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें नमक, जैसा आप पसंद करते हैं खाना। इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं।
अब हम इसको थोड़ा सा चलाने के बाद इसमें फ्लेम को हम बंद कर देंगे। अभी हम यहाँ डालेंगे नींबू का रस। इससे थोड़ा सा हल्का सा चटपटे मसालों के साथ हल्का सा खट्टापन मिलता है तो बटाटे बड़े में जान आ जाती है। तो इसको डाल दें, लेकिन फ्लेम बंद करने के बाद। अभी यहाँ पर हम इसके लिए घोल तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक कप चने का आटा लिया है, यानी कि बेसन लिया है। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे फोर टेबल स्पून। थोड़ा सा हमें कलर के लिए हल्दी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और थोड़ा सा हम यहाँ लेंगे टेस्ट के लिए हींग। तो इनको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अभी हम क्या करना है, इसमें हमें हल्का थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करते जाना है। एक साथ पानी नहीं डालना है, अदरवाइज़ बैटर हमारा जो बना रहे हैं हम वो ज़्यादा पतला हो सकता है। तो पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ही मिक्स करना है इसके अंदर। और सारे लम्स छूट जाएं, सारी गुठलियाँ ख़त्म हो जाएं बेसन की, तब तक हमें इसको घोल लेना है। एक स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो गया है बेसन का। इस कंसिस्टेंसी का हमें इसको रखना है, इससे ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो यहाँ पर हमारे जो हमने आलू स्टफिंग के लिए बनाए थे वो भी तैयार हैं, ठंडे हो चुके हैं। अभी हमको एक रो ऐसे करके एक बॉल बना लेना है। मैंने हाथ पे थोड़ा सा ऑयल भी लगा लिया है ताकि ये आलू की जो पिट्ठी है वो चिपके नहीं हाथ के ऊपर। तो इस तरह से जैसा भी आकार में छोटे बड़े आप batata Vada बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप आलू को डिवाइड कर लें और बॉल्स बना लें आलू की। इन सब की हमने बॉल्स बना ली हैं, सात आठ बॉल्स बन के। एक चीज़ देखिए छोटी सी भी बनी है, थोड़ा सा कम रह गया था तो वो भी हमारा तैयार है। अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर ऑयल को हमने गर्म कर लिया है, आप सरसों का भी ऑयल ले सकते हैं। और इस तरह से हमें पेस्ट के अंदर जो हमने बैटर तैयार किया है बेसन का, उसके अंदर इस तरह से हमें आलू की बॉल को डाल के और हल्के हाथ से इसको हमें ऑयल के अंदर छोड़ देना है। ऑयल को पहले हाई फ्लेम पर गर्म कर लें और बाद में इसको लो मीडियम फ्लेम रहने दें ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए, जल्दी से जले नहीं। हमने जो बेसन का घोल तैयार किया है ना, तो आप चाहें तो उसमें एक पिंच दो पिंच बेकिंग सोडा डाल सकते हैं, यानी कि खाने का जो सोडा आता है वो भी डाल सकते हैं, तो और ज़्यादा क्रिस्पी बन जाएंगे। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला है, बिल्कुल ऑप्शनल है ये, अगर चाहें डालना तो डाल सकते हैं, नहीं तो रहने दें। तो हमारा ये batata Vada सिक चुका है। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है, एकदम से प्यारा सा।
टेस्टी भी बहुत बनते हैं batata Vada. इसी तरह से हमें दूसरे भी सेक लेने हैं। मैंने छोटा पैन लिया है ताकि डीपली हम इसमें अच्छी तरह से इसको फ्राई कर सकें। बड़ा कढ़ाई ले लेते हैं तो ऑयल भी ज़्यादा हमारा वेस्ट होता है और जल्दी से सिकते भी नहीं हैं, तो इसमें अच्छी तरह से फ्राई हो रहे हैं। दूसरे बड़े भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। मुंबई में अक्सर कर हर स्ट्रीट, गली मोहल्ले में ये मिल ही जाते हैं batata Vada. वहाँ की लाइफ लाइन है ये, ऐसे बोलते हैं और बहुत ही अच्छे लगते हैं। भागम भाग भरी ज़िंदगी में उनके लिए एक ये सहारा है, फटाफट से बनने वाली चीज़ है ये। तो हमारे बटाटा बड़े सिक चुके हैं। ये लीजिए, batata Vada बन के तैयार है। हमने सर्व भी कर लिया है। थोड़ी सी तीखी मिर्चों को भी हमने फ्राई कर लिया था। चटनी मेरे पास पहले से बनी हुई थी हरी, तो हमने इसके साथ सर्व किया है। थोड़ा सा हम इस पर स्प्रिंकल कर लेते हैं लाल मिर्च पाउडर। इसका एक मसाला भी आता है, उसकी रेसिपी भी मैं जल्दी लेके आऊँगी। वो डाल के भी आप अच्छा लगता है batata Vada. तो यहाँ पर थोड़ी सी लाल मिर्च भी हमने स्प्रिंकल कर दी है। तो आप इनको बनाइए, खाइए। थोड़ा सा हम तोड़ के भी दिखाते हैं यहाँ पर। ये देखिए, मेरे तो भाई मुँह में पानी आ गया देखती। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही टेस्टी बना है और झटपट से बनने वाली रेसिपी है। तो आप प्लीज़ इसको घर पे ट्राई कीजिए। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.